Hello friends and my all lovely students, welcome you all in a vocab session. आज का जो वोकैब का सेशन है ये आपका कोविड नाइन्टीन के जो टर्म्स हैं, जो वर्ड्स उसमें यूज़ हो रहे हैं उससे रिलेटेड है, जो कि आप लोग को जानना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है वायरस। वायरस के बारे में जानते हैं। वायरस क्या है होता है? वायरस संक्रमण का एक एजेंट होता है, ठीक है, जो संक्रमण को फैलाने का काम करता है। और वायरस सिर्फ लिविंग थिंग्स में ही होता है, शरीर के बाहर ये मृत के समान होता है, बॉडी के अंदर जाते ही ये जीवित हो जाता है। ठीक है, नॉन नॉन लिविंग थिंग्स पे इसका कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, लिविंग थिंग्स पे ओनली ये इफेक्ट करता है। ठीक है, दूसरा है डब्ल्यू एच ओ। हम बार बार सुनते हैं डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट ये आई, डब्ल्यू डब्ल्यू एच ओ ने ऐसा इन्फॉर्म किया, हम आजकल ट्रेंडिंग वर्ड है ये। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, और ये कहाँ, ये इसका मुख्यालय कहाँ पे है? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। ठीक है, अब आपका नेक्स्ट है सिम्टम। सिम्टम का मतलब क्या होता है? लक्षण होता है। सिम्टम वर्ड जो यूज़ किया जाता है वो कोई भी एक बीमारी है या उसका जो संकेत होता है। हम कहते हैं ना इसमें फीवर का सिम्टम है, अगर किसी को हल्की सी हल्की सी छींक आ जाती है, हाँ इसको सर्दी का सिम्टम। सिम्टम मतलब लक्षण, किसी भी बीमारी का लक्षण अगर किसी में दिख रहा है तो हम ये कह देते हैं इसमें ये सिम्टम्स हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट वर्ड है आपका कम्युनिकेबल। कम्युनिकेबल का मतलब क्या होता है? संचारित। किसी भी चीज़ को ज़्यादा स्प्रेड करना, बहुत जो चीज़ ज़्यादा स्प्रेड होती है उसे हम कहते हैं ये कम्युनिकेबल है। जैसे आपका कोविड नाइन्टीन क्या है? कम्युनिकेबल है, मतलब संचारित हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा फैल रहा है। ठीक है, आपका नेक्स्ट टर्म क्या है? स्क्रीनिंग। आजकल हम सुनते हैं कोई भी आ रहा है एयरपोर्ट पे स्क्रीनिंग हो रही है, कहीं पे स्टॉप, बस स्टॉप पे अगर किसी को लाया जा रहा है, कहते हैं स्क्रीनिंग हो रही है, उसके बाद ही भेजा जा रहा है उनको। ठीक है, स्क्रीनिंग का मतलब क्या होता है? स्क्रीनिंग किसी व्यक्ति, कोई भी पर्सन हो, उसको किसी बीमारी का लक्षण दिख रहा है या नहीं, ये जांचने के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, स्क्रीनिंग एक मेथड है। स्क्रीनिंग क्या है? एक मेथड है चेक करने का कि इस पर्सन, पर्टिकुलर किसी पर्सन में कोई बीमारी या किसी भी चीज़ का, किसी बीमारी का लक्षण दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। जैसे कोविड नाइन्टीन की स्क्रीनिंग लोगों की की जा रही है, क्यों? ये चेक करने के लिए कि ये कोरोना पॉजिटिव है या नहीं। ठीक है, I hope you all understand. Thank you so much for listening me. Be happy, stay healthy, have a nice day. Bye bye.